हाय एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं choli ki sabji. इसकी सब्जी आप लोग ने बहुत बार बना के खाया होगा, सूखी भी बनाया होगा, मसालेदार भी बनाया होगा। आप लोग को इसकी रेसिपी मैं बहुत अलग तरीके से आज बताने वाली हूँ, प्लीज़ वीडियो के अंत तक जरूर देखिएगा। इसकी रेसिपी अगर आप लोग मेरे तरीके से एक बार बना के खा लेंगे तो आप लोग को यही रेसिपी पसंद आएगी, आप लोग ऐसे ही बना के खाना पसंद करेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पर चौली लेंगे। चौली को अच्छे तरीके से मैंने यहाँ पर पीछे का और जो थोड़ा सा सामने का था उसे हम काट के निकाल लेंगे। और आप लोग वीडियो में देख सकते हैं मैंने इसे काफ़ी बड़ा बड़ा कटिंग किया है। इस तरह हम सारे जो चौली है उसे काट के निकाल लेंगे। यहाँ पर चौली कटिंग करने के बाद और एक से दो आलू लेंगे, इसे हम कटिंग कर लेंगे। यहाँ मैं राउंड शेप में कटिंग कर रही हूँ और आलू को मैंने छीला हुआ नहीं, आलू को हम ऐसे ही डालेंगे। आप लोग अपनी फैमिली के हिसाब से आलू या सब्जी कम ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल लिया था। तेल लेने के बाद में हमने जो सब्जी लिया था उससे अच्छे तरीके से दो से तीन पानी में धो के मैंने तेल में ऐसे डाल दिया है। और इसमें हमें कुछ भी नहीं डालेंगे, नमक वमक कुछ भी नहीं ऐड करना है। इसे हम ऐसे ही थोड़ा अच्छे तरीके से रोस्ट कर लेंगे। फ्राई नहीं करना है, सिर्फ रोस्ट करना है हल्का हल्का बस। और इसे दो से तीन मिनट चार मिनट के होने के बाद में इसे मैं गैस के फ्लेम को कम कर दूंगी और यहाँ पर मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और निकालने के बाद में जो थोड़ा सा ऑयल बचा है, अगर आप लोग की कढ़ाई में ऑयल नहीं है तो आप लोग एक से दो टेबल स्पून ऑयल डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर जीरा डाला था। जीरा को तड़कने के बाद में दो से तीन मैंने यहाँ पर कड़ी पत्ता ऐड किया है। कड़ी पत्ता ऐड करने के बाद में दो प्याज को मैंने स्लाइस में काट लिया था, उसे भी डाल दिया है। और प्याज को पकने के बाद में यहाँ लहसुन अदरक का मैंने पेस्ट लिया है, उसे भी मैंने एक वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट होगा उसे डाल देंगे। एक से दो जो खड़ी वाली लाल वाली मिर्ची होती है वो डाल दीजिए। अगर आप लोग स्किप करना चाहें तो स्किप कर सकते हैं। वन टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर डालेंगे, वन टेबल स्पून गरम मसाला डालेंगे, वन टेबल स्पून हम हल्दी पाउडर डालेंगे और one tablespoon red chilli powder डालेंगे। इसे अच्छी तरीके से पकने के बाद में हम एक यहाँ बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। और टमाटर को डालने के बाद में हम टमाटर के ऊपर वन टेबल स्पून यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे। टमाटर हमारे बहुत अच्छे तरीके से गल जाएंगे, साथ में मसाले भी अच्छे से पक जाएंगे। और नमक को मिलाने के बाद में इसमें मैं डालूंगी वन टेबल स्पून हम यहाँ पर बेसन डाल रहे हैं। बेसन नॉर्मल बेसन है, मैं बेसन को रोस्ट नहीं किया हुआ है। आप लोग जब कभी भी ऐसे मसाले वाली सब्जी बनाइए तो वन थोड़ा सा बेसन जरूर डालिए, देखिए फिर कितना अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में। मैंने यहाँ पर क्रश करके यहाँ पर कस्तूरी मेथी थोड़ा सा डाल दिया, इससे भी बहुत अच्छा सब्जी में फ्लेवर आएगा। और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर छोटा सा कप था, उससे मैंने एक कप यहाँ पर भर के मैंने यहाँ पर दही लिया था। दही को थोड़ा चम्मच से मैंने फेंट लिया था। और गैस की फ्लेम को लो करके जब भी हम दही को मसाले में डालेंगे तो गैस की फ्लेम को लो करके उसे बहुत अच्छे तरीके से हम फेंट लेंगे। कभी कभी हम दही वाली जब सब्जी बनाते हैं तो जैसे ही दही को हम मसाले में डालेंगे तो दही फट जाती है, इसलिए बहुत अच्छे तरीके से इसे हम मसाले में डालने से पहले थोड़ा अच्छे तरीके से फेंट लीजिए। यहाँ पर हमारा दही वाला मसाला बनके रेडी हो चुका है, अच्छे तरीके से पक गया है। और हमने जो सब्जी को रोस्ट करके रखा था उसे भी हम डाल देंगे। दो से तीन मिनट ऐसे हम अच्छे से मसाले में इसे मिला देंगे। मिलाने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी, जिससे मैंने दही लिया था छोटा वाले कप से, उसी से एक कप में यहाँ पर पानी ऐड करेंगे। आप लोग को जितनी ग्रेवी चाहिए आप लोग अपने हिसाब से ग्रेवी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैं यहाँ पे बिल्कुल थोड़ी सी ग्रेवी बना रही हूँ क्योंकि ये सब्जी ज़्यादा करके सूखी सूखी ज़्यादा अच्छी लगती है, तो इसकी वजह से मैंने यहाँ बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड किया। आप लोग को जितना चाहिए आप लोग उतना इसमें डाल सकते हैं।
तो इसे हम गैस के फ्लेम को लो करके इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से कवर कर देंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सब्जी को पकने में, क्योंकि सब्जी हमने पहले ही रोस्ट करके रखा हुआ था। और यहाँ सब्जी हमारी पक के रेडी हो चुकी है, आलू भी पक गए। और सब्जी को पकने के बाद में हम ऊपर से आधा टमाटर बारीक कटा हुआ डाल देंगे, बहुत अच्छा लगता है खाने में। और ऊपर से बारीक कटा हुआ हम इसमें धनिया ऐड कर देंगे और इसे हम निकाल लेते हैं प्लेट में। फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को मेरा आज की वीडियो, आज की रेसिपी आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और आप लोग इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर बनाएं। ये सब्जी के साथ में धनिया वाले पराठे बहुत अच्छे लगते हैं खाने, मिलते हैं।